Hello friends, welcome back to my channel. Diwali आने ही वाली है तो आज हम बनाएंगे चार तरीके की मिठाई और सारी मिठाई ऐसी है जो आप घर में रखे सामान से आसानी से बना सकते हैं। तो बहुत ही सरल सी रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। कुछ ही मिनटों में आप अपने घर में बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये जो मिठाई है, जब आप इन्हें बनाकर किसी को सर्व करेंगे तो हर कोई आपसे पूछेगा कि आपने रेसिपी कैसे बनाई है। और आप देख ही सकते हैं कि मिठाई कितनी शानदार लग रही है। आप अभी जो रेसिपी देख रहे हैं, इस मिठाई को खाने के बाद आपको इसमें चमचम का, रसगुल्ले का, रसमलाई का, कई तरीके की मिठाई का फ्लेवर फील होगा। तो खाने में जितनी मज़े की ये है, बनाने में उतनी ही सरल है। तो चलिए रेसिपी शुरू करें। तो इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है दूध। तो आपके घर में जो भी दूध है आप वह दूध ले सकते हैं। तो दो कप दूध लिया मैंने और इसमें डाला है मैंने दो चम्मच गेहूं का आटा, साथ में डाला है दो चम्मच ही ड्राई मिल्क पाउडर और चीनी आप इसमें अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। तो यहीं पर चीनी, गेहूं का आटा और मिल्क पाउडर डालिएगा। तो ये मैंने चीनी डाली है, मैंने पिसा हुआ चीनी डाला है, आप रेगुलर चीनी डाल सकते हैं। थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पर इलायची का पाउडर। केसर डालना टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको कलर देना है इसमें तो फूड कलर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर लगातार चलाते हुए इस दूध को गर्म करना है। तो आटा हमने जो डाला है, आटे का बिल्कुल भी फ्लेवर इस मिठाई में नहीं आएगा। आटे से इस दूध को थिकनेस मिलेगी, बहुत ही क्रीमी से टेक्सचर होगा, बहुत ही अमेजिंग। तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल ऐसा टेक्सचर होना चाहिए। चम्मच पे लगाकर देखना, चम्मच को उल्टा करिएगा तो चम्मच पे कोटिंग आ जाएगी, तब तक इसे पकाना है। जब चम्मच कोटिंग ले लेना तब गैस की फ्लेम बंद कर दीजिएगा। अब यहाँ पर लिया मैंने दो table spoon dry milk powder और घर की ताज़ी मलाई है ऑलमोस्ट दो टेबल स्पून। तो दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा दूध हम यहाँ पर डालेंगे। तो रेगुलर दूध है, बस उबला हुआ ठंडा दूध है, वो इसमें डालेंगे। थिकनेस देखिए इसकी, ये जो पेस्ट है थोड़ा क्रीमी सा हमें बनाना है। इसमें अब कुछ चॉप्ड ड्राई फ्रूट्स हम डालेंगे। तो जो भी आपको पसंद है वो ड्राई फ्रूट्स इसमें डालिए और थोड़ी सी पिसी हुई चीनी डालिए, थोड़ा सा इलायची का पाउडर तकरीबन चुटकी भर, और बस अच्छे से मिला दे। ये क्रीमी सी टेस्टी सी हमारी स्टफिंग बन के तैयार है। तो बहुत ही आसानी से तकरीबन पाँच से छः मिनट लगे हैं सारा प्रोसेस करने में। ये देखिए जो मिश्रण है बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। और यहाँ पर लेने हैं आपको ताज़े ब्रेड। तो फ्रेश ब्रेड लीजिएगा इस मिठाई को बनाने के लिए। तो है ना सारी वही चीज़ें जो आसानी से घर पे होती हैं। तो अब ये जो ब्रेड है इन्हें स्क्वायर्स में कट कर लीजिएगा, साइड से इनके एजेस निकाल कर स्क्वायर में कट कीजिए और जो हमने स्टफिंग बनाई है इसको इस प्रकार से अप्लाई कीजिएगा। तो जैसे सैंडविच बनाते हैं बिल्कुल इसी प्रोसेस को फॉलो करके सारे सैंडविच बना के तैयार कीजिए। उसके बाद जिस भी डिश में आप इन्हें डिश आउट करना चाहते हैं उसमें रखिए। और ये लिया मैंने आधा कप दूध, इस दूध में चीनी मिलानी है, हल्का सा मीठा ये दूध हमें बनाना है। इस दूध को ब्रेड के ऊपर पोर करिए इवनली। दूध से ये होगा कि ये जो ब्रेड है आपको ड्राई नहीं लगेंगे, अच्छे से मॉइस्ट ही हो जाएंगे। उसके बाद जो दूध हमने शुरू में गाढ़ा किया था वो दूध इसके ऊपर पोर करेंगे। ऊपर से डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स कटे हुए और ये हमारी पाँच से छः मिनट में डेजर्ट बन के तैयार है, जो कि खाने में बहुत ही मज़े की लगती है। आप इसे फ्रिज में रख के ठंडा ठंडा सर्व भी कर सकते हैं। देखिए कितनी सॉफ्ट और जूसी लग रही है। तो इसमें तीन चार फ्लेवर्स आपको मिलेंगे, जैसे कि रसमलाई का, रबड़ी का। बहुत ही टेस्टी सी ये मिठाई पाँच मिनट में बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए फिर अब नेक्स्ट मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो अब हम बनाएंगे खीर। खीर एक ऐसी मिठाई है जो हर घर में बनती है।
तो त्योहारों पर ये क्रीमी सी खीर अगर बन जाए तो आपको दूसरी मिठाई की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। देखिए कितनी क्रीमी खीर हमारी बनी है और बहुत ही टेस्टी ये है और जैसा भी दूध आपके घर में उससे आप इसे बना सकते हैं। बहुत ही शानदार सी ये रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना, आपको खीर की रेसिपी बहुत पसंद आएगी। किसी भी प्रकार के दूध के साथ आप इस खीर को बनाइएगा, त्योहारों पर हर कोई आपसे पूछेगा कि आपने खीर की रेसिपी कैसे बनाई। देखिए कितनी क्रीमी है, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल रबड़ी की तरह खीर बनके तैयार होती है। तो खीर बनाने के लिए कोई भी चावल आपको लेना है पाँच चम्मच। परफेक्ट मेजरमेंट मैं आपको एक लीटर दूध के हिसाब से दूंगी। तो पाँच चम्मच चावल लिया मैंने, इसको एक बार धोना है आपको, सिर्फ एक बार, ज़्यादा ना धोएं। उसके बाद इसे पानी में डालकर पंद्रह मिनट के लिए भिगो के रखें। ज़्यादा धोने से इसका स्टार्च निकलेगा और उसके बाद अगर आप खीर बनाएंगे ना तो खीर आपकी क्रीमी और गाढ़ी नहीं बनेगी। उसके बाद ये जो चावल थे इन्हें मिक्सी के जार में डालकर आपको ग्राइंड करना है। यहाँ पर लिया मैंने एक लीटर दूध, किसी ब्रॉड से बर्तन में, बड़े से बर्तन में दूध डालिए और लगातार चलाते हुए इसे एक उबाल लगाना है। खीर की रेसिपी इतनी सरल है कि बहुत ही बढ़िया, आप बनाना, आपको बहुत पसंद आएगी। जब दूध में अच्छे से उबाल आ जाए तब मैंने इसमें थोड़ा सा केसर डाला है और साथ में जो पीसे हुए चावल थे वो भी डालेंगे। चावल पीसते हुए अगर दिक्कत आपको आ रही है तो थोड़ा सा पानी डालकर चावल पीस सकते हैं। चावल को अच्छे से पीसिएगा, बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, हल्का सा चावल का दाना उसमें रखना है। तो चावल भी मैंने इसमें डाला और लगातार इसे दस मिनट मैंने पकाया। तो दस मिनट लगातार चलाते हुए स्लो फ्लेम पर आपको पकाना है। दस मिनट के बाद जब आप चेक करेंगे ना तो चावल अच्छे से पक गया होगा। इस प्रकार से जब आप खीर बनाएंगे तो खीर बहुत क्रीमी और बिल्कुल रबड़ी जैसी बनेगी। तो दस मिनट लगातार चलाते हुए इसे पकाइएगा स्लो फ्लेम पर। देखिए दूध गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पर आपके चावल में गांठें पड़ गई हैं तो आप ना ऐसा विस्कर लेकर उसे अच्छे से घुमा दें इसमें, तो सारे जो लम्प्स हैं वो भी फ्री हो जाएंगे। अब इसमें डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से मीठा। तो मैंने सात चम्मच यहाँ पर चावल मीठा डाला है। पाँच चम्मच मैंने चावल डाला, उसके हिसाब से सात चम्मच चीनी, वही वाली चम्मच जो हमने चावल के लिए इस्तेमाल की थी वही सात चम्मच आप इसमें चीनी डालें या फिर अपने पसंद के हिसाब से चीनी डालिएगा। और उसके बाद जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद है वो डालिए और बस गैस की फ्लेम ऑन ही रखनी है। धीमी आंच पर इसे पाँच मिनट के लिए टोटल आपको और पकाना है। चीनी है, जैसे चीनी डालेंगे तो हल्का सा पानी ये छोड़ेगी तो लिक्विड ही आपको लगेगी खीर। ये देखिए ऐसी कोटिंग इस पर आनी चाहिए। तो पाँच मिनट धीमी आंच पर ड्राई फ्रूट्स और चीनी डालने के बाद मैंने इसे और पकाया और देखिए खीर कितनी गाढ़ी बनकर तैयार है। तो बस ये खीर हमारी बहुत ही क्रीमी टेस्टी बनकर तैयार है, बिल्कुल रबड़ी जैसी बनी है, बहुत ही बढ़िया। बिल्कुल इस प्रोसेस को फॉलो करके आप बनाना। बाद में जब सर्व करते हैं ना इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और डाल सकते हैं। आप इसे फ्रिज में रख के खाइएगा ठंडा करके तो बहुत ही अमेजिंग लगती है। वैसे तो आप इसे गर्मा गर्म भी सर्व कर सकते हैं। एकदम परफेक्ट कोटिंग है हमारी खीर की, इसे ज़्यादा गाढ़ा से नहीं बनाना है, बहुत ही टेस्टी बनी है। तो जब ऐसी कंसिस्टेंसी आपकी खीर की हो तब आप गैस की फ्लेम बंद करें। देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर है। तो इस बार दिवाली पर ऐसे ही खीर बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगी, आपके घर वालों को भी ये बहुत पसंद आने वाली है। रेसिपी ऐसी है कि खीर तो ये लगेगी नहीं, बिल्कुल ऐसे लगेगा आपको जैसे कि आप ठंडी ठंडी रबड़ी खा रहे हैं। तो ये यहाँ पर हमारी शानदार सी खीर भी बनकर तैयार है। तो चलिए तीसरी डेजर्ट बनाते हैं।
सारी जो डेजर्ट है मैं बड़ी सिंपल सी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर अब हम बनाएंगे gulab jamun. बहुत ही सॉफ्ट रसीले gulab jamun है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा कि आपके gulab jamun ख़राब बनेंगे। गारंटेड आपके gulab jamun बहुत अमेजिंग बनेंगे। जब आप इन्हें खाएंगे तो बिल्कुल ऐसा लगेगा आपको कि आपने इन्हें मावे से बनाया है। और आप देख ही सकते हैं कितने जूसी हैं ये। तो सबसे पहले gulab jamun बनाने के लिए दो कप चीनी लिया मैंने और दो कप ही हम इसमें डालेंगे पानी। तो जब भी gulab jamun की चाशनी आप बनाएं, जितनी चीनी है उतना ही पानी डालेंगे, तभी चाशनी परफेक्ट बनेगी। यही परफेक्ट मेजरमेंट है हलवाई वाला, कभी भी चाशनी में गड़बड़ नहीं होगी। अब मैंने इसमें पिंच केसर डाला है और थोड़ा सा डाला है इलायची का पाउडर। हाई फ्लेम पर इसे पाँच मिनट उबालेंगे। और ये लिया मैंने गिट्स का gulab jamun प्रीमिक्स। बहुत ही आसान सी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपको हलवाई जैसे रसीले gulab jamun बनाने हैं तो आप ये प्रीमिक्स लेकर आइएगा, बहुत ही बढ़िया मावे वाले gulab jamun बनकर तैयार होंगे घर में। तो चाशनी हमारी पाँच मिनट उबल गई है, हल्की चिपचिपी वो होनी चाहिए, जैसे शहद होता है ना, ऐसी चाशनी का टेक्सचर होना चाहिए। अब यहाँ पर ये gulab jamun का प्रीमिक्स मैंने लिया है, जिस भी ब्रांड का मैं आपको बता रही हूँ इसका ही लीजिएगा, कोई गड़बड़ नहीं होगी और बहुत ही शानदार बिल्कुल मावे जैसे gulab jamun बनेंगे, गारंटीड। अब प्रीमिक्स लिया मैंने तकरीबन डेढ़ कप, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी या दूध आप डालें, पानी से बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आता है, लेकिन आप चाहे तो दूध भी डाल सकते हैं। इसका जो डो है, ये जो मिश्रण मैं बना रही हूँ, बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट सा बनाकर तैयार करना है, हार्ड नहीं होना चाहिए। देखिए कैसा क्रीमी सा है, बिल्कुल ऐसा क्रीमी सा इसका मिश्रण होना चाहिए। उसके बाद हाथों पे घी या तेल लगा लें, इसकी छोटे छोटे बॉल्स बना लें। पाँच मिनट में आपके ढेर सारे gulab jamun बनकर तैयार होंगे और इतने टेस्टी बनेंगे कि आप दिवाली पर ना घर से मिठाई बना बना कर डब्बे में पैक करके अपने दोस्तों या रिश्तेदारों को गिफ्ट कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। उसके बाद घी या तेल को मीडियम हीट पर गर्म करें और देखिए एक एक करके जितना भी कढ़ाई में gulab jamun आते हैं डालें। और कढ़ाई को मैंने कैसे हिलाया, बिल्कुल ऐसे हिलाएं। जब आपके gulab jamun हल्का सा कलर पकड़े तब आप इन्हें स्पैचुला से अलट पलट सकते हैं। देखिए सुनहरे से हो गए ना। अब गर्मा गर्म gulab jamun तेल या घी से बाहर निकालें और इस गर्म चाशनी में डालें। गैस की फ्लेम बंद की है मैंने। चाशनी में डालने के बाद इन्हें ढक दें और देखिए सारे gulab jamun कितने अच्छे से फूल रहे हैं। तो शेप आपको इनकी बहुत छोटी छोटी बनानी है, जैसे मार्बल होते हैं, कंचे होते हैं ना, उस शेप के छोटे छोटे बनाना इन्हें काफ़ी बड़े साइज़ के हो जाते हैं तेल में डालते ही। तो यहाँ पर अच्छे से ये फूल गए हैं। देखिए इन्होंने बहुत जल्दी सिरप को सोख कर लिया है। तो कितना बढ़िया इनका रंग आ रहा है। कैसे मैं अलट अलट पलट रही हूँ, बिल्कुल ऐसे पलटते रहिएगा। और देखिए जैसे ही अच्छे से कलर पकड़ लें, गर्मा गर्म चाशनी मैंने डालें। दस मिनट बस, दस मिनट के लिए ढक के रखें और उसके बाद आप रिजल्ट देखिएगा। आप खुद के फ़ैन हो जाओगे अगर आप इस प्रोसेस को फॉलो करेंगे तो, या फिर अगर आप इस ब्रांड के बनाएंगे तो। बहुत ही शानदार रसीले gulab jamun दस मिनट में बनकर तैयार हैं। अब हम बनाएंगे एक अनोखी डेजर्ट जो कि बहुत ही शानदार बनती है, पाँच से दस मिनट में बनकर तैयार हो जाएगी। इतनी बढ़िया ये बनेगी कि हर कोई आपकी तारीफ़ करता नहीं थकेगा। आप ही देख, देख ही सकते हैं कि कितनी बढ़िया ये बनी है। तो घर में रखे कुछ ही सामान से बन भी जाती है। तो इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे ब्रेड, गेहूं का आटा और थोड़ा सा मावा। तो ये लिया मैंने मावा, मैंने घर पे मावा ड्राई मिल्क पाउडर से तैयार किया है।
मेरी रेसिपी में दिखाया गया है कि घर पे मावा कैसे बनाते हैं, वो मैं लिंक दे दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा, या फिर आप बाज़ार का मावा भी ले सकते हैं। तो बेसिकली हमें मावा लेना है, उसे गर्म करना है, इसमें थोड़े ड्राई फ्रूट्स डालने, थोड़ी सी चीनी डालनी है और थोड़ा इलायची का पाउडर। इसे सॉफ्ट और क्रीमी सा बनाकर तैयार करना है। तो ये मावा हमारा झटपट तैयार है, दो मिनट में ये सॉफ्ट और क्रीमी हो जाएगा। अब इसी कढ़ाई में मैंने डाला आधा लीटर दूध और ये देखिए ये मावा हमारा तैयार है। तो वो बेसिकली हमने स्टफिंग तैयार की है। अब दो टेबल स्पून लेना है कटोरी में मिल्क पाउडर, आपको किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। इसमें एक चम्मच डालें गेहूं का आटा, थोड़ा सा डालेंगे दूध और अच्छे से मिला लें। तो कटोरी में साइड में ये प्रोसेस फॉलो करिएगा, अगर आप डायरेक्ट दूध में डालेंगे तो गांठें दूध में पड़ सकती है। अब इस दूध में ये जो घोल था ये डालेंगे, थोड़ी सी चीनी डालेंगे, थोड़ा सा केसर वाला दूध डालेंगे, थोड़ा सा इलायची का पाउडर डालेंगे। जो चीज़ आपके पास नहीं है कम्प्लीटली अवॉइड आप कर सकते हैं, लेकिन गेहूं का आटा जरूर डालिएगा, उससे क्रीमीनेस आएगा, थिकनेस आएगा, दूध जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। पाँच से सात मिनट में आपकी बहुत टेस्टी क्रीमी सी डेजर्ट बनके तैयार होगी। थोड़ा इलायची का पाउडर डाला मैंने, मीडियम हीट पर पकाया इसे। अब एक चम्मच लेना और देखिए ऐसे देखिएगा, चम्मच पे जब कोटिंग आ जाए ना, इसका मतलब है ये दूध तैयार है। तो गैस की फ्लेम बंद कर दे। फ्रिज में दूध को ठंडा होने के लिए रख दीजिएगा। ये लिए मैंने ताज़े ब्रेड, तो जितने भी रोल बनाने हैं उतने ब्रेड ले लें, उनके साइड के एजेस निकाल दें। ये लिया मैंने ठंडा दूध, तो ठंडा दूध है, इसमें हमने चीनी मिला के रखी है। तो एक प्लेट में ही दूध डालना है और ये जो ब्रेड है दोनों तरफ से सोक करना है। उसके बाद जो मावे की स्टफिंग हमने बनाई थी उस स्टफिंग के रोल बना लेने हैं। जितने साइज़ का, जितना बड़ा आपका ब्रेड है ना, उस साइज़ के रोल बनाना और ऐसे पहले ब्रेड को ऐसे डिप करेंगे, उसके बाद रोल ऐसे रखेंगे, फिर रोल को फोल्ड करेंगे और दोनों हाथों के बीच में अच्छे से दबा देंगे। तो दूध में भीगा हुआ ब्रेड है, अच्छे से शेप होल्ड करेगा। बस इसी प्रोसेस को फॉलो करके सारे रोल बना लेने हैं आपने। देखिए बहुत ही आसान है। उसके बाद साइड से रफ एजेस निकाल दीजिए, क्योंकि सुंदर सा लुक देना है ना डेजर्ट को। और जो ये ठंडा फ्रिज का दूध था गाढ़ा जो हमने पहले किया था वो इसके ऊपर पोर करें। बाद में चांदी का वर्क और ड्राई फ्रूट्स लगा लें, आपकी डेजर्ट बनके तैयार।